ये stepper motor है। ये एक तरह की इलेक्ट्रिकल motor है जिसे ठीक से नियंत्रित किया जा सकता है। इस वीडियो को डैनफोस क्लाइमेट सॉल्यूशंस ने स्पॉन्सर किया है और इसमें हम stepper motor के कुछ सरल प्रकारों के बारे में जानेंगे, साथ ही सीखेंगे कि ये कैसे काम करती है। अगर आप stepper motor को काम करते हुए देखना चाहते हैं तो डैनफोस का सीसीएमटी लाइट वाल्व देखें, जो ट्रांसक्रिटिकल CO2 refrigeration के लिए बनाया गया। ये बहुत ही विश्वसनीय इलेक्ट्रिकल प्रेशर रेगुलेटिंग वाल्व है। डैनफोस की वेबसाइट पर आप सीसीएमटी लाइट वाल्व को 3D में देख सकते हैं। इतना ही नहीं, आप स्मार्टफोन से क्यूआर कोड स्कैन करें और अब आप ऑगमेंटेड रियलिटी का प्रयोग करके वाल्व को अपने डेस्क पर सेट कर सकते हैं। ये वाल्व और उनके अन्य कई उत्पादों को देखने समझने का एक नया तरीका है। डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करें और इसे आजमाएं। stepper motor एक ऐसी डिवाइस है जो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक गति में बदलती है। यह निश्चित नियंत्रित क्रम में डीसी इलेक्ट्रिसिटी भेजती है, जिससे रोटेशन होता है। रोटेशन आगे या पीछे की दिशा में हो सकता है, या फिर हम उच्च स्तर के सटीक नियंत्रण अर्थात हाई प्रिसीजन कंट्रोल के लिए रोटेशन को छोटे-छोटे स्टेप्स में नियंत्रित कर सकते हैं। motor को वांछित बिंदु पर रोका जा सकता है या फिर उसी स्थिति में रखा जा सकता है। यह स्टैंडर्ड डीसी motor से अधिक एडवांस है, क्योंकि डीसी motor लगातार केवल एक ही दिशा में बहती है। इसलिए ऑटोमेशन और मैन्युफैक्चरिंग के क्षेत्र में stepper motors अधिक उपयोगी है, क्योंकि वे प्रिसिशन कंट्रोल ऑफर करती हैं। इसलिए हम देखते हैं कि 3D प्रिंटर, सीएनसी मशीनों, प्रिंट स्कैनर से लेकर प्रिसिशन रेफ्रिजरेशन सिस्टम के इलेक्ट्रॉनिक एक्सपेंशन वाल्व तक में सभी जगह stepper motor का प्रयोग हो रहा है। आप डीसी और एसी मोटर्स की कार्य प्रणाली के बारे में हमारी पिछली वीडियोस देखकर सीख सकते हैं। लिंक नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। motor एक motor driver से जुड़ी होती है, जिसमें कुछ इलेक्ट्रॉनिक स्विच होते हैं जो बड़ी तेजी से ऑन या ऑफ हो सकते हैं। controller यह तय करता है कि स्विच कब ऑन या ऑफ होंगे। ऐसा करने के लिए यह कुछ कोड फॉलो करता है। driver आमतौर पर उसी एप्लीकेशन के लिए डिजाइन किया गया एक विशेष सर्किट बोर्ड होता है और controller कोई पीएलसी यूनिट या फिर कोई साधारण और सस्ता सा arduino हो सकता है। स्विच के कारण बिजली motor कॉइल में पल्स के रूप में बहती है। हम थोड़ी ही देर में इसे देखेंगे। हर पल्स पर motor एक step घूमती है। एक आम stepper motor को 200 step चलने के लिए डिजाइन किया जाता है। इसका मतलब हुआ कि शाफ्ट के पूरे एक रोटेशन के लिए 200 पल्स की जरूरत होगी। एक पूरा रोटेशन 360 डिग्री का होगा। तो यदि ऐसा होने में 200 step लगते हैं तो 360 में 200 का भाग देने से पता चलता है कि हर step में शाफ्ट 1.8 डिग्री घूमेगा। स्विचिंग की गति और स्विचों को जिस क्रम में नियंत्रित किया जाता है, उससे घूमने की गति और दिशा निर्धारित होती है।
stepper motor कई प्रकार की होती हैं। यह हाइब्रिड motor है, जिसका इस्तेमाल सबसे अधिक होता है। हम देख सकते हैं कि एक motor में दो एंड कैप्स और एक मुख्य बॉडी है। एक तरफ़ शाफ्ट है और दूसरी तरफ़ इलेक्ट्रिकल कनेक्शन। Motor के अंदर शाफ्ट के दोनों सिरों पर दो बियरिंग्स होती हैं। ये शाफ्ट को अगली जगह बनाए रखती हैं और उसे आसानी से घुमाती हैं। शाफ्ट से एक रोटर जुड़ा हुआ है। रोटर और शाफ्ट साथ में घूमते हैं। रोटर एक परमानेंट मैग्नेट यानी स्थायी चुंबक है, जिसके दो भाग होते हैं, जिन्हें कप कहा जाता है। एक कप उत्तरी ध्रुव यानी नॉर्थ पोल और दूसरा दक्षिणी ध्रुव यानी साउथ पोल है। हर कप की बाहरी सतह पर कई दांत कटे हैं। दोनों कपों के दांत एक सीध में नहीं होते हैं, बल्कि एक दूसरे से अलग कोण पर होते हैं, जिससे एक कप के दांत दूसरे कप के गैप के साथ अलाइन हो सकें। रोटर के चारों ओर स्टेटर है। स्टेटर स्थिर रहता है और घूमता नहीं है। इसमें तारों के बहुत से कॉइल होते हैं, जो रोटर को घेरे रहते हैं। सभी कॉइल आपस में जुड़े हुए नहीं होते हैं। इस उदाहरण में आठ कॉइल हैं, जो चार चार के दो समूहों से जुड़े हैं। driver से तय होता है कि करंट कब इन कॉइलों से होकर बहेगा। इससे एक विद्युत चुंबकीय क्षेत्र यानी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फ़ील्ड बनता है और रोटेशन शुरू हो जाता है। स्टेटर के भीतरी घेरे पर भी दांत होते हैं। इनका उपयोग motor की शुद्धता को बढ़ाने और मैग्नेटिक अलाइनमेंट यानी चुंबकीय संरेखण बनाने के लिए किया जाता है। रोटर में स्टेटर से अधिक दांत होते हैं। स्टेटर में 48 दांत हो सकते हैं, जबकि रोटर में 50 दांत होते हैं। इसी अंतर के कारण एक समय में सारे दांत अलाइन नहीं हो पाते। जब एक कॉइल के सेट को ऊर्जा मिलती है तो कॉइलों में उत्तरी और दक्षिणी ध्रुव के साथ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फ़ील्ड बनता है। रोटर एक परमानेंट मैग्नेट है और यह स्टेटर के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फ़ील्ड से प्रतिक्रिया करता है, जिससे रोटर घूमने लगता है। कॉइल ऑन और ऑफ़ होती रहेगी तथा हर बार ऑन होने पर कॉइल का इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फ़ील्ड उलट जाएगा। इसके कारण रोटर घूमेगा, क्योंकि स्टेटर की कॉइलें रोटर कप के मैग्नेटिक फ़ील्ड को खींचेंगी और धकेलेंगी। हम जानते हैं कि चुंबक आपस में प्रतिक्रिया करते हैं, विपरीत ध्रुव एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, जबकि एक समान ध्रुव दूर जाते हैं। जब करंट तार में से बहता है तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फ़ील्ड बनता है। अगर हम तारों को कॉइल में लपेट दें तो एक बड़ा और शक्तिशाली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फ़ील्ड बनता है, जिसमें उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव बनते हैं। करंट की दिशा बदलकर हम ध्रुवता यानी पोलैरिटी बदल सकते हैं। करंट का प्रवाह चालू कर या रोककर हम कॉइल के मैग्नेटिक फ़ील्ड को ऑन या ऑफ़ कर सकते हैं।
लेकिन परमानेंट मैग्नेट का मैग्नेटिक फील्ड हमेशा ऑन रहता है। यदि हम मैग्नेट यानी चुंबक को बीचों बीच रख दें, जहाँ यह स्वतंत्रता पूर्वक घूम सके, तो दूसरे मैग्नेट का प्रयोग करके इसे घुमाया जा सकता है। इसके चारों ओर इलेक्ट्रोमैग्नेट रख सकते हैं और हर कॉइल में करंट को नियंत्रित करके रोटेशन को नियंत्रित कर सकते हैं। कॉइलें जितनी अधिक होंगी, रोटेशन उतना ही सटीक होगा। कॉइल को नियंत्रित करने का तरीका है h bridge. मान लीजिए कि motor में दो कॉइलें हैं और हर कॉइल चार स्विचों से कनेक्टेड है। यदि हम स्विच एक और चार बंद कर दें, कॉइल एक में ध्रुवीकरण होता है और वह रोटर को अपनी ओर आकर्षित करती है। फिर हम स्विच पाँच और आठ को बंद करेंगे, जिससे मैग्नेटिक फील्ड के आकर्षण और विकर्षण के कारण रोटर घूमेगा। फिर स्विच दो और तीन को बंद करेंगे। अब पोलैरिटी यानी ध्रुव उलट जाएँगे और रोटर घूमता रहेगा। अब रोटर को घुमाते रहने के लिए स्विच छह और सात को बंद करेंगे। अब रोटेशन पूरा करने के लिए स्विच एक और चार को बंद करेंगे। स्विच इसी क्रम में चलते रहते हैं और रोटर घूमता रहता है। इस क्रम को उलटने से रोटेशन की दिशा भी उलट जाती है। स्विचिंग की फ्रीक्वेंसी बदलने से गति पर कंट्रोल होता है। स्विच मैनुअल के बजाय इलेक्ट्रॉनिक होते हैं ताकि उन्हें सटीक समय पर ऑन और ऑफ होने के लिए प्रोग्राम किया जा सकता है। कंट्रोल्स के बारे में हम इस वीडियो में आगे देखेंगे। हम ट्रांजिस्टर्स के बारे में पहले बता चुके हैं। ये एक प्रकार के इलेक्ट्रॉनिक स्विच होते हैं। मैं उस वीडियो का लिंक नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। stepper motor का पहला प्रकार है permanent magnet motor. यह काफी साधारण डिजाइन है। इसमें परमानेंट मैग्नेट रोटर होता है जो व्यास पर मैग्नेटाइज होता है। इस सरल संस्करण में चार कॉइलें हैं, दो दो के जोड़ों में कनेक्ट की हुई। हर एक जोड़ी अलग फेज से जुड़ी है। जब पहले जोड़े में ऊर्जा जाती है तो मैग्नेट उससे अलाइन होने के लिए घूमने लगता है। फिर अगले जोड़े में ऊर्जा जाती है और इस कारण रोटर फिर से घूमता है और अलाइन होता है। कॉइल ऑन ऑफ होती रहती है और करंट विभिन्न दिशाओं में प्रवाहित होकर रोटेशन उत्पन्न करता है। इस डिजाइन में motor हर step में 90 डिग्री घूमती है। हम ज्यादा कॉइलें या मैग्नेटिक पोल लगाकर इसे बेहतर बना सकते हैं। Variable reluctance stepper motor थोड़ी अलग होती है। इसमें सॉफ्ट आयरन फेरोमैग्नेटिक रोटर का प्रयोग होता है। इसका मतलब मटेरियल मैग्नेटिक फील्ड की तरफ आकर्षित होता है, लेकिन यह परमानेंट मैग्नेट नहीं है। इस डिजाइन में रोटर में चार दांत हैं। हम देख सकते हैं कि यहाँ कॉइलों के तीन सेट हैं। हर सेट अलग फेज से जुड़ा है। ध्यान दें कि इनमें कॉइलों और रोटर के दांतों की संख्या अलग-अलग है। इससे रोटर के दांत एक ही समय में अलाइन नहीं होते हैं।
इस केस में हम motor को नियंत्रित करने के लिए तीन स्विचों का प्रयोग करेंगे। जब स्विच दो बंद होता है, कॉइल मैग्नेटाइज होती है और रोटर के दांतों को खींचती है, जिससे यह घूमता है। फिर स्विच तीन बंद करते हैं और मैग्नेटिक फ़ील्ड से अलाइन होने के लिए रोटर फिर से घूमता है। इसके बाद स्विच एक बंद होता है और रोटर घूमता है। इस क्रम की पुनरावृत्ति होती रहती है। इस डिज़ाइन में रोटर हर step में 30 डिग्री घूमता है। Step का एंगल यानी कोण कम करने के कई तरीके हैं, जैसे एक चौथा फ़ेज़ जोड़ना और रोटर में अधिक दांत जोड़ना। Hybrid stepper motor का प्रयोग सबसे आम है। इसे हाइब्रिड कहते हैं क्योंकि यह variable reluctance और permanent magnet stepper motor का संयोजन है। अगर हम इस सरल संस्करण को देखें तो इसमें चार कॉइलें दो जोड़ों में कनेक्ट की गई हैं। हमारे पास अक्षीय रूप से मैग्नेटाइज रोटर है, मतलब इसमें ध्रुव विपरीत सिरों पर हैं। रोटर के हर मैग्नेटिक पोल पर तीन दांत हैं। उन्हें एक ही समय पर अलाइन होने से रोकने के लिए दांतों और कॉइलों की संख्या अलग अलग है। जब हम कॉइल को ऊर्जा देते हैं, वे उत्तर और दक्षिण ध्रुव बनाती हैं। ये रोटर के परमानेंट मैग्नेटिक फ़ील्ड से प्रतिक्रिया करते हैं। रोटर के दक्षिण ध्रुव का दांत स्टेटर के दक्षिणी ध्रुव से दूर हटता है और उत्तरी ध्रुव की तरफ़ खिंचता है। इसी बीच रोटर के उत्तरी ध्रुव का दांत स्टेटर के उत्तरी ध्रुव से दूर हटता है और दक्षिणी ध्रुव की तरफ़ खिंचता है। इससे रोटेशन होता है। फिर कॉइल के अगले सेट को ऊर्जा मिलती है। रोटर का मैग्नेटिक फ़ील्ड फिर से स्टेटर की कॉइलों से खिंचता और दूर हटता है, जिससे रोटेशन होता है। अलग अलग कॉइलों के सेट में ऊर्जा जाने पर ऐसा लगातार होता रहता है और करंट की दिशा बदलने से कॉइल की ध्रुवता भी बदलती रहती है। इस उदाहरण में हर step 30 डिग्री का है। अब थोड़ी जटिल hybrid stepper motor को देखते हैं। हम देख सकते हैं कि वही चीज़ें ज़्यादा सटीकता के साथ हो रही हैं। इसमें आठ कॉइलें हैं, जिन्हें चार चार के दो समूहों में बांटा गया है। रोटर में 50 दांत हैं और स्टेटर में 48। जब कॉइलों में ऊर्जा मिलती है, वे मैग्नेटिक फ़ील्ड बनाती हैं, जो रोटर के परमानेंट मैग्नेट से प्रतिक्रिया करता है। ध्यान से देखने पर हम देख सकते हैं कि जब भी कॉइल की ध्रुवता बदलती है तो रोटर एक step घूमता है, जो इस केस में 1.8 डिग्री है। ध्यान दें कि हर बार जब यह घूमता है तो केवल उत्तरी ध्रुवीय स्टेटर कॉइल के निकटतम दांत अलाइन होते हैं। रोटर के बाकी दांत अलाइन नहीं होते हैं। याद रखें कि रोटर में परमानेंट मैग्नेट होता है, जो अक्षीय रूप से मैग्नेटाइज होता है, मतलब इसके पोल विपरीत सिरे पर होते हैं। जब रोटर के दक्षिणी ध्रुव के दांत स्टेटर के उत्तरी ध्रुवता की कॉइलों से अलाइन होते हैं, तभी रोटर के उत्तरी ध्रुव के दांत स्टेटर की दक्षिणी ध्रुवता की कॉइलों से अलाइन होते हैं। इस डिज़ाइन से हमें उच्च सटीकता और टॉर्क मिलता है।
रोटर के मैग्नेटिक फील्ड को नियंत्रित करने के कई तरीके हैं। हम परमानेंट मैग्नेट मोटर का प्रयोग करके देखेंगे कि इसके सरल संस्करण कैसे काम करते हैं। पहला तरीका है wave drive, जो सबसे आसान है। इसमें रोटेट करने के लिए एक बार में केवल एक फेज ही सक्रिय होता है। स्टेप के एंगल बड़े होते हैं और इसलिए रोटेशन आसान नहीं होता। इस तरीके में मोटर का टॉर्क भी कम होता है, इसलिए इसका ज्यादा इस्तेमाल नहीं होता है। इसके बाद है full step, जो इससे मिलती जुलती ही है, लेकिन इसमें एक समय में दो फेज सक्रिय होते हैं। रोटर दो कॉइलों की ओर आकर्षित होता है, इसलिए यह कॉइलों का औसत लेता है और उनके बीच में अलाइन होता है। इस तरीके में टॉर्क कहीं अधिक होता है। इसके बाद आता है half step. इसमें पहले एक फेज को ऊर्जा मिलती है, फिर दो फेजों को, फिर एक अकेले फेज को और फिर दो फेजों को। इस तरह कहीं अधिक आसान रोटेशन और छोटा स्टेप एंगल प्राप्त होता है। रोटर पहले एक कॉइल के साथ अलाइन होता है, फिर दो कॉइलों के औसत से, फिर अकेली कॉइल से और फिर औसत से। एक निश्चित समय पर केवल एक ही कॉइल सक्रिय होती है, इसलिए टॉर्क कम हो जाता है। अंतिम तरीका है micro step, जो सबसे ज्यादा लोकप्रिय है। इस तरीके में हम देखते हैं कि दो फेजों में ऊर्जा मिल रही है, एक धीरे धीरे ऑन हो रहा है और दूसरा धीरे से ऑफ हो रहा है। एक में करंट बढ़ रहा है और दूसरे में कम हो रहा है, जिससे मैग्नेटिक फील्ड की शक्ति बदल रही है। इस वजह से अन्य तरीकों की तरह पल्स मिलने के बजाय इसमें साइन वेव प्राप्त होती है। micro step कंट्रोल द्वारा सबसे सहज रोटेशन प्राप्त होता है। अगर आप इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के बारे में और अधिक सीखना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए किसी भी वीडियो को देखें और मैं आपसे अगले वीडियो में मिलूंगा। हमें फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, लिंक्डइन और Engineering Mindset डॉट कॉम पर फॉलो करना न भूलें।